प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है खरगोन जिले की चिट्ठी। आलेख आशुतोष पुरोहित, वाचन स्वर संयुक्ता बैनर्जी। खरगोन जिले में भी मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना के तहत पिछले दिनों साठ हजार किसानों के खातों में राशि अंतरित की गई। खरगोन जिला मुख्यालय पर स्थानीय नगर पालिका टाउन हॉल में आयोजित इस कार्यक्रम में क्षेत्रीय सांसद गजेन्द्र पटेल, पूर्व विधायक बाबूलाल महाजन और अन्य जनप्रतिनिधियों ने राशि अंतरण के प्रमाण पत्र वितरित किए। अधिक से अधिक लोगों को आयुष्मान कार्ड देने के लिए खरगोन जिले में भी आपके द्वार आयुष्मान अभियान चलाया जा रहा है। पिछले दिनों इस बारे में जानकारी देने के लिए एक जागरूकता रैली भी निकाली गई। इकतीस मार्च तक चलने वाले अभियान को लेकर कलेक्टर अनुग्रह पी ने बताया कि खरगोन जिले में पांच लाख सैंतीस हजार पांच सौ इक्यासी नागरिकों के आयुष्मान कार्ड बनाए गए हैं। इनमें से छह हजार छह सौ सत्तासी नागरिकों को इस योजना का लाभ दिया गया है। खरगोन में ग्रामीण आजीविका मिशन और महिला बाल विकास विभाग के संयुक्त तत्वावधान में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर बैंक लिंकेज कार्यक्रम स्थानीय टाउन हॉल में संपन्न हुआ। इस कार्यक्रम में जिला कलेक्टर और जिला पंचायत के कार्यपालन अधिकारी मौजूद थे। इस दौरान जिले के 111 समूहों को एक लाख के ऋण वितरित किए गए। साथ ही सामुदायिक निवेश निधि, रिवॉल्विंग फंड निधि के अंतर्गत एक सौ उन्नीस दशमलव सात पांच लाख रुपए समूहों को वितरित किए गए। खरगोन जिले की कसरावद विधानसभा क्षेत्र में पिछले दिनों सांसद गजेन्द्र सिंह पटेल ने तेईस रेट्रोफिटिंग, पांच उपार्जन केन्द्र और ग्यारह खेत सड़कों का भूमिपूजन कर क्षेत्र को सौगात दी। इस दौरान कसरावद जनपद पंचायत के कई गांवों में हुई शिलान्यास और लोकार्पण के कार्यक्रम में भी सांसद शामिल हुए। खरगोन जिले में सीमावर्ती महाराष्ट्र राज्य में कोविड 19 के प्रकरणों में लगातार आ रही तेजी को दृष्टिगत रखते हुए जिले में महामारी की रोकथाम और बचाव को लेकर जिला स्तरीय संकट प्रबंधन समूह ने जिले में धारा एक सौ चवालीस इकतीस मार्च तक लागू रखने का निर्णय लिया है। आदेशानुसार कंटेनमेंट एरिया में धार्मिक कार्यक्रम, त्योहारों, शादी समारोह आदि कार्यक्रम आयोजित नहीं होंगे। कंटेनमेंट एरिया के बाहर खुले मैदान में अथवा बंद हॉल में फेस मास्क, फिजिकल दूरी और सैनिटाइजर तथा थर्मल स्कैनिंग की व्यवस्था के साथ कार्यक्रम किए जा सकेंगे। खरगोन जिले में भी आजादी की पिछहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन होगा। अमृत महोत्सव के अंतर्गत आज से पांच अप्रैल तक विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। इस संबंध में उच्च शिक्षा विभाग के निर्देशानुसार शासकीय अनुदान प्राप्त अशासकीय और निजी अशासकीय महाविद्यालय में आयोजन किए जाएंगे। आज 12 मार्च को दांडी मार्च की वर्षगांठ के अवसर पर प्रधानमंत्री NARENDRAMODI द्वारा आजादी का अमृत महोत्सव कार्यक्रम के शुभारंभ का समस्त महाविद्यालयों में सीधा प्रसारण किया जाएगा।
प्रसारण के बाद भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की पिछहत्तरवीं वर्षगांठ विषय पर महाविद्यालय स्तर पर संगोष्ठी सेमिनार आयोजित किया जाएगा। खरगोन में भी आज मिशन नगरोदय कार्यक्रम के तहत हितग्राही मूलक योजनाओं का लाभ वितरण और नगरीय अधोसंरचना के भूमि पूजन और लोकार्पण होंगे। भोपाल में राज्य स्तरीय कार्यक्रम पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, नगरीय प्रशासन मंत्री भूपेन्द्र सिंह और नगरीय प्रशासन राज्य मंत्री ओपीएस भदौरिया के आतिथ्य में संपन्न होगा। खरगोन जिले की पवित्र और पर्यटन नगरी महेश्वर को अब सिनेमास्कोप में दिखाने के लिए दर निर्धारित की गई है। अब प्री वेडिंग शूटिंग के लिए भी शुल्क देना होगा। जिला पर्यटन पुरातत्व और संस्कृति समिति ने पिछले दिनों महेश्वर को कैमरे की नजर से देखने के लिए और विश्व पटल पर दिखाने के लिए शुल्क निर्धारित किया है। वैसे तो महेश्वर के दृश्यों की शूटिंग करने का सिलसिला आज से 50 साल पहले 1970 में महाशिवरात्रि नामक फिल्म से शुरू हुआ था, जिसके बाद कई फिल्में और धारावाहिक सीरियलों की शूटिंग की जा चुकी है। खरगोन जिले में 25 मार्च से गेहूँ चना की खरीदी शुरू होगी। कलेक्टर की अध्यक्षता में संपन्न गेहूँ चना उपार्जन समीक्षा बैठक में ये निर्णय हुआ। खरगोन जिले में नर्मदा जयंती अवसर पर नर्मदा के तट पर बड़वाह, सनावद, कसरावद, महेश्वर और मंडलेश्वर क्षेत्र में विभिन्न धार्मिक आयोजन किए गए। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।